वीडियो में हम लोग एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करेंगे जिसका टारगेट बहुत ही अच्छा टारगेट यहाँ से आपको देखने के लिए मिलेगा। स्टॉक का स्टॉक प्राइस अभी है four hundred four rupees and stock का नाम है CCL products India. Coffee manufacturing and coffee export का बिजनेस है। इसका रशिया और मलेशिया में काफ़ी बड़ा एक हिस्सा कॉफ़ी इसका एक्सपोर्ट होता है। आप देख सकते हो फूड प्रोडक्ट्स कैटेगरी में ये स्टॉक आता है एंड हैदराबाद बेस्ड बेस्ड ये कंपनी है, प्रोडक्ट ये बनाता है। CCL Products इसका नाम है। स्टॉक का आप देख लीजिए 52 वीक्स हाई प्राइस जिसका 515 रुपीज़ तक गया था और 310 इसका 52 वीक्स लो प्राइस है जो कि 404 इसका करंट प्राइस है। आज अगर देखेंगे दिन भर 401 से 408 के बीच में ये स्टॉक ट्रेडिंग करते हुए आपको दिखाई दे रहा है एंड वॉल्यूम के मामले में भी काफ़ी ज़बरदस्त वॉल्यूम के साथ ये स्टॉक हर रोज़ ट्रेडिंग होता है। अभी सबसे बड़ा जो बात है यहाँ पे चौंकाने वाला बात है कि एक्सपर्ट का रेटिंग जो है 100% इस स्टॉक को बाई की सलाह दिया जा रहा है। इसका target price भी मैं आपको बताऊंगा एंड ये कंपनी कोई छोटा मोटा कंपनी नहीं है। इसका मार्केट कैपिटल देख लीजिए 5373 करोड़ से ज़्यादा कंपनी है। एंड कंपनी का रेवेन्यू देख के आप हैरान हो जाओगे। अगर आप रेवेन्यू देखेंगे 2022 का, मैं आपको रेवेन्यू दिखाता हूँ ईयरली। यहाँ पे देखिए 1462 करोड़ का रेवेन्यू और हर साल में ये इसका जो रेवेन्यू है यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ है। प्रॉफिट की अगर बात करें दोस्तों तो 2022 में इसका प्रॉफिट पहुंच गया 204 करोड़ का। यहाँ पे देखिए कैसे कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीमेंटल हुआ है। नेट एसेट कंपनी का है 1251 करोड़ एंड कंपनी काफ़ी अच्छा अभी ग्रोइंग स्टेटस में है, काफ़ी अच्छा यहाँ पे बिजनेस स्ट्रेटेजी लेके चल रहा है कंपनी। प्रोमोटर्स के पास है कंपनी का हिस्सेदारी 46.26%, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है 27%, म्यूचुअल फंड के पास है 18.55% एंड एफआईआई के पास है 8.19% का स्टेक्स। काफ़ी अच्छा एक पॉजिटिव चीज़ है ये है कि कंपनी का जो प्रॉफिट है दोस्तों ये नेट प्रॉफिट राइज रेज हुआ है 24.11% जो लास्ट क्वार्टर था एंड काफ़ी अच्छा शानदार प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इसका हो चुका है करीब 50 करोड़ का। तो काफ़ी अच्छा एक स्टॉक्स है एंड इन्होंने बोनस भी दिया है, आप देख सकते हो 26 में मई में 2 रुपीज़ करके बोनस भी दिया है company. CCL products India limited, इसका target price सुन लीजिए 580 रुपीज़ इसका target price है इन शॉर्ट टर्म। इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करोगे तो आपका पैसा बहुत ज़्यादा आपको रिटर्न मिल सकता है इस स्टॉक से। स्टॉक अगर आप लोग देखोगे कि रिटर्न का अगर कैलकुलेटर, तो तीन साल में देखिए स्टॉक ने सिक्सटी सेवन परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दिया है, पाँच साल में रिटर्न दिया है फोर्टी थ्री परसेंट, एक साल में रिटर्न दिया है करीब फाइव परसेंट का रिटर्न दिया है। तो कंसिस्टेंस है, कभी भी नेगेटिव रिटर्न दिया है और इसमें काफ़ी एक्चुअली रूम है यहाँ से स्टॉक आगे बढ़ने का। तो 580 इसका मिनिमम target है दोस्तों, बट हर कोई स्टॉक में आपको ज़रूर स्टॉप लॉस भी लगा के चलना है। तो यहाँ से स्टॉप लॉस अगर लगाना है आपको फोर हंड्रेड फोर रुपीज़ का, तो स्टॉप लॉस आप लगा के चलिए 480 का, ठीक है। ये स्टॉप लॉस आपका हो गया और आपका target price हो गया 580 रुपीज़। तो ये दोनों प्राइस आप ट्रैक करके चलिए, इसको राडार में रखें। CCL products India stock का नाम ज़रूर याद रखिएगा। आपके पास के ये स्टॉक्स ऑलरेडी है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आपको क्या लगता है स्टॉक के बारे में, आपको अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन है इस स्टॉक के बारे में तो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thanks for watching this video दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।